तारीक 19 ओक्टोबर 1957 धर्मेंद्र सिंग देयौल और प्रकाश कौर के घर पैदा हुआ उनका सबसे बड़ा बेटा अजे सिंग देयौल जिसे प्यार से हम कहते हैं सनी देयौल सनी देयौल को सुभा जादा पसंद है और बच्पन से ही यही देखा कि रात सोने के लिए होती है इसलिए कभी पार्टीज वगरह में ज्यादा सनी देयौल नजर नहीं आते बच्पन से ही सनी स्पोर्ट्स में बहुत आगे थे स्कूल की हर एक टीम मेंन का सेलेक्शन होता था पर यह स्पोर्ट्स में आगे नहीं जा पाए क्यों घर से खुल के इजाज़त नहीं थी और इसके बाद सनी देयौल ने मन बनाया कि वो भी अपने पिता की तरहां एक्टर ही बनेंगे और चूखी बच्पन से ही सनी बहुत शर्मीले थे तो धर्मेंदर साहब ने सोचा क्यों ना इस लड़के को एक्टिंग की ट्रेनिंग गलवाई जाए और इसलिए भेजा गय इन्हें लंडन के बर्मिंगम थेयर्टर स्कूर में लंडन में सनी देयौल के व्यक्तित पर जरक फुला वहां पर अजब अजब शौक भी हुए पर सनी देयौल ने मन बना लिया कि सिगरेट और शराब इन दों से हमेशा के लिए दूर रहेंगे लंडन में अपनी ट्रेनिंग पूरी की और इसके बाद पिता धरमेंद्र का फून आया कि बेटा सनी वापस आ जाओ बेताप तुम्हारा इंतजार कर रही है सन 1983 में बेताप फिल्म के साथ सनी देयौल ने शुरुआत की जिसमें इनकी हेरोईन रही अमृता सिंग सनी देयौल उन एक्टर्स में से रहे जिन्होंने इस बात से गुरेज नहीं किया कि वह शुर्ट लेस्ट दुनिया के सामने आए इनका फिजीक हमेशा इनका साथ देता हॉल्लीवूट के मशूर अक्टर सिल्वस्र स्टालन से ये खासे प्रेयरित थे और उन्हें मिसाल मानकर सनी देयौल ने अपनी बाड़ी पे काम किया सिल्वस्र स्टालन की जिम में ही सनी ने वर्दिश की और गढ़ा हुआ शरीर बनाया सनी देयौल उन हिरोज में से हैं जो पंच मारते हैं तो लगता है कि वागई पंच लगा है फिल्म बिताब बड़ी सफल हुई और उसके बाद एकुछ बरस सनी देयौल के लिए ठीक नहीं थे और फिर आई फिल्म अर्जुन जिसने कमाल कर दिया सनी देयौल एक रोमैंटिक एक्शन हीरो की काटेगरी में आ गए उसी दोर में फिल्म जाई चालबाज और त्रिदेव जिसमें इनके काम को खूब सरहा गया और फिर वो फिल्म आई जो खुद इन्हीं के होम प्रेड़क्शन ने प्रेड्यूस की थी घायल जिसके लिए सनी देयौल को आवार्ट से भी नावाजा गया था ये बात इन्होंने हमेशे साबित की कि ये सिर्फ एक अक्शन हीरो ही नहीं। रोमांटिक गोल्ज में भी इन्होंने कमाल किया चाहे वो फिल्म सोनी महिवाल रही हो या फिर गदर एक प्रेम का था एक्टिंग के साथ-साथ इन्होंने डिरेक्शन में भी हाथ आजमाए अपने छोटे भाई बॉबी देयॉल और हेरोईन उर्मिला मातउंकर को लेकर फिल्म बनाई दिल लगी कमाल की बाद ये है कि सनी देयॉल उस दौर में चमके जब इनके पिता खुद बहुत एक्टिव थे रुमैंडिक हीरोज आए, एंग्री हीरोज आए और सनी देयॉल की जगा बरकरार रही चाहे वो फिल्म बॉडर रही अपने या फिर यमला पगला दिवाना सनी के निजी जीवन की तरफ रुख करें तो पता चलता है कि इनकी शादी हुई पूजा देयॉल से और इस शादी से इन्हें दो बेटे हुए करन और राजवी इनकी परफॉर्मिंसिस की वज़े से इन्हें एक नहीं बलकि दो बार नाशनल आवार्ट से नवाजा गया सनी देयॉल उन गिने चुने अक्टर्स में से हैं जिन्होंने बदलते वक्त में भी अपना रसूब कायम रखा है महान प्रतिबहों के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें People and History